दोस्तों यह दखिये आज हम लोग बना रहे हैं सोया चाप और ये सोय बीले हैं हम लोगोंने आज आद ही सोयबीन जो है क्या बेमका व्म मीशी में चला रहे हैं मैं आप लोंके के सार शेयर कर रही हूं तो हमने सोया बीन ले ली थी औरोप मानी ने चयोर लिया जो जो जाग्वाला पाणी वहता देना फिर हमने जो है इसको सारी सोया बीन पीस ली और उसमें हम डाल देंगे नमक और कुछ नहीं पीसना है यह देखना है कि फाइन बढ़िया पेस्ट बन जाए सोया बीन का तरह सा थोड़ा सा और उसके बाद यह देखिए अब इसकी हो रही है मडाई यानि से थोड़ा- दालके प्रियंका उससे उसको खूब रगड रगड के खूब अच्छे से उसको मिक्स कर रही है कि उसका एक बढ़िया सा डो बन जाए कि जिसको बेला जा सके तो मैंने इसको कभी नहीं बनाया है तो मेरे लिए भी है यह बिलकुल एक नई रसपी और पता है कोई चीज न आए पर जब के सामने वो चीज बनती है तो उसकी पूरी रेसेपी आपको बहुत अच्छे से समझ भाया जाती तो इससे मैं देखी रही थी और बाकी सारी प्रियंका ही कर रही थी तो यह देखिए मैदा कितने अच्छे से उसको मिक्स करते हुए उसने उसको रगड है तो पहले देखिए प्रियंका बना रही थी फिर मनीश भी आ गया अभी बच्चे भी इसमें इंक्लूड हो जाते हैं फिर आगे चलके देखिए अभी शुभी भी आ जाएंगी तो सब लोगों ने मतलब सोया चाप स्टिक जो है सब लोगों ने मिल के बनाई है और थोड रहा था कि इसको ऐसे ही बनाना है तो मज़ा आता है ना जब फैमली में सब लोग मिल के कोई काम करते हैं तो उसका मज़ा ही दूसरा होता है तो ये मनीश जी की स्पेशल सोया चाप स्टिक तयार हो गई है जिसको रख दिया गया और उसके बाद ये देखिए दूसरी स्ट आने के लिए कि वो भी बनाया बाद में वान्या ने भी बनाया था तो बहुत बढ़ गया लग रहा था और सच में बहुत अच्छा लगता है ना जब सब लोग मिल करके कोई काम करते हैं तो अपने आप हर दिन फैस्टिवल जैसे ही हो जाता है तो हम लोग खुब इंजव हो रहा है खाने के लिए पापा को तो मतलब एक टाइम होता ना कि उस टाइम पर खाना चाहिए ही होता है तो फिल हाल यह देखिए हम लोगों ने सारे चॉप स्टिक बना लिये थे और उसके बाद एक बड़ी कड़ाही में पानी रखा उबलने के लिए उसमें डाल दिया थोड़ा सा रिफाइन डॉयल और नमक और उसके साथ ही सारे चॉप स्टिक उसमें डाल दिये थे वाई कड़ाही बड़ी थी तो एक ही बार में सारे आ गए और पता है जब मुझे लग रहा था ना इसमें पानी कम है तो मैंने पानी थोड़ा सा और एड़ कर दिया था और है या नहीं तो इसको चेक कर लेंगे अच्छे से इसमें हम चाकू को डाल करके देख लेंगे कि अच्छे से हो गए कि नहीं तो बस हम लोगों ने इसको चेक किया और ये हो चुके थे तो बस यह हुआ कि अब इसको निकाल लेते हैं और इसके बाद इसको थंडे पानी में धूल देंगे इसको ठंडे पानी से कि इसकी कुकिंग प्रॉसेस बिल्कुल वहीं पे रुक जाए क्योंकि ये बहुत अच्छे से पाक चुका था हम लोगों ने चेक करके देख लिया था तो बस अब इसको हम छान लेंगे उसके बाद इसको ये देखिए कि खिते बढ़ें से स्टिक हम इसमें से निकाल ले रहे हैं और बिल्कुल भी स्टिक निकालने में कोई दिक्कत नहीं हुई है तो ये दिखिए बाद स्टिक निकल चुकी है और उसके बाद इसको ना हमको पीसेस में करना है कट आप जितने बड़े pieces चाहें, उतने बड़े pieces रक सकते हैं आपको कैसा लगता है, सोय चाप, आप मुझे comment करके जरूर बताइएगा अगर अगर आपके लिए बही है य曾 नई recipe तो भी मुझे comment करके जरूर बताइएगा और एक बार try चाना कि कैसा लगता है य। वाकई हर चीज़ ना टेस्ट करनी चाहिए मैंने फर्स टाइम टेस्ट के मुझे तो बहुत यमी लगी और शुभी को भी बहुत अच्छी लगी घर में सभी को अच्छी लगी तो बस ये देखिए सारे स्टिक निकल गये थे और उसके बाद हम इसको कर ला थे कट और ये देखिए अंदा से किता बढ़िया बना हुआ है को छोटे या बढ़े टुकडों में कट कर लीजिए पहरे मने को रगा था कि हम लोग इसमें से बचा लेंगे फिर यह वा नहीं एक साथी बना लेते हैं जब हम दुबारा ट्राई करेंगे ना जब मैं दुबारा खुद बनाऊंगी तो मैं फिर फिर डे सारे चॉप्स्टिक तयार करके रख लूँगी और हम लोग को अब टेंशन हो रही थी क्योंकि डिनर में हो रहा था बहुत लेट तो फटफट से काम खतम किया जाए और जल्दी से खाना बना लिया जाए क्योंकि पापा को टाइम पे खाना चाहिए होता है तो फिलहाल अच तो लेट हो ही चुका है बस हम लोग भगवाल से बना रहा है कि हम लोगो ना आज ना पड़े तो काफ़ी टाइम टेकिंग है ये रेसिपी लेकिन केस्टी भी बहुत है तो आप बना के जरूर ट्राइ कीजिएगा अब बस इसके बाद ना हम इसको फ्राइ कर लेना है तो एक तरफ ये हो रहा था दूसरी तरफ मैं इसके लिए ग्रेवी तयार कर रही थी बना रही थी इसके लिए तो ग्रेवी के लिए प्यास पुर अफली चॉप करके मैंने फ्राइ कर लिया था और उसके बाद उसमें हमने लहसून अद्रक और हरी मिल्स डाली थी मिर्च आपने इस वाद के नुसार डाल लीजिए और उसके बाद टमाटर को बॉयल कर लिया था और फिर एक साथ जब सब कुछ छड़ना हो गया तो मिक्सी में पीस लेंगे तो बहुत बड़ी अग्रेवी तयार होती है तो सारे चॉपस्टिक प्रेंकर ने फ्राइ कर लिए उसके और उसको मैगनेट करने के लिए ली थोड़ी सी दही दही में डाला लाल मिर्च पाउडर नमक और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डाल दिया था और साथ में डाला गरब मसाला और उसके बार ये जितने fry pieces थे ना इसको निकाल निकाल करके हमने उस दही में add कर लिया था और उसके बाद खुब अच्छे से mix करना है इसको बतब सब कुछ बहुत अच्छे से उसमें लग जाए पूरा दही में coated हो जाए तो जितने अच्छे से आप उसको वो किजा हमापस दही थोड़ी थी ना तो हम लोगों ने कहा कोई नी थोड़ा सा दही बचा लिया था हमने कि इसकी ग्रेवी में डालने के लिए तो यह देखी पहले प्रेंका ने स्पून से किया क्योंकि यह गर्म-गर्म था ना और फिर जैसे ही वो उसे हाथों से मिक्स किया और रख दिया साइड में तब तक हम इसकी ग्रेवी तयार कर लेते हैं तो रिफाइन ओल में डाल दिया थोड़ा सा हीन जीरा तेजपत्ता हमारा खतब हो गया था वरना आप तेजपत्ता भी डाल सकते हैं इसमें डाल शीनी भी डाल स कि लिए इसकी बाद थोड़ा सा इसमें गरब मसाला और थोड़ा सा टेस्ट इनहांस करने के लिए इस पर डाल दिया था पाउ भाजी मसाला तो सब मिलाके बहुत बढ़िया enact ग्रेवी तियार हुई थीं और सबजी मसाला जो वो डाल द्या था और इसको खुब अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे और जब ये मसाला पूरा अच्छे तरह भुन गया ना वैसे तो मारा मसाला पका हुआ था ही कच्छा पर नहीं था इसमें तो जो थोड़ा सा दही बची थी ना प्रियंका ने वो भी डाल करके मिक्स कर दिया और उसके बाद जब इसमें एक बॉयल आ गया ये एक बार उबल गया तो फिर उसके बाद ये जितने सारे चॉप च्छिक से प्रियंका ने इसमें डाला और उसके बाद इसको दो तीन मिनट तक हम लोगों ने पकने दिया अधक करके वाद जैसे ही हमारा ये सोया चाप तयार वाद लोगों ने फटा-फट घर में सब को खाना दिया क्योंकि बहुत देर हो चुकी थी